हाई विठोले इंजल वेल्कुम तो दिवाइन फैमिली राधे राधे जैश्री किष्णा आई होप आप सोल अच्छे होंगे खुश होंगे और स्वास्त होंगे मेरा नाम है रेनू और मैं ले आई हूँ आप लोगों के लिए एक नई रीडिंग रीडिंग स्टार्ट करने से पहले मैं आउंस करना चाहती हूँ 30 सब्तंबर को मेरा आर्केंजल रैफियल अट्यूनमेंट वर्क्शप स्टार्ट हो रही है जो वन वीक की वर्क्शप है जिसमें मैं प्रेयर्स, हीलिंग, मेडिटेशन, सिंबल्स ये काफी कुछ सिखाती हूँ और साथ में आपको लाइफ सेशन में अट्यूनमेंट भी देती हूँ तो अगर आप इन्रोल करना चाहते हैं, इंट्रस्टेड हैं और साथ में परसनल रीडिंग सेशन बुक करमाना चाहते हैं हम मेरी टीम को कॉंटेक्ट कर सकते हैं, ये नमबर्स या लिंक आपको डिस्रिप्शन बॉक्स में मज़ जाएगा और साथ में, आज के बाद कुछ जो डेली वाली रीडिंग होगी, वो सिर्फ मेंबर्स के लिए अवेलेबल होगी तो आपको अगर उन डेली वीडियो उसको वाच करना है, तो आपको मेंबर्शिप जोइन करनी होगी, तो जोइन बटन से आप जोइन कर सकते हैं, ठीक है जी तो आप स्टार्ट करते हैं और ऐसा नहीं कि मैं चैनल के लिए नहीं बनाऊंगी तो चैनल के लिए भी बनाती रहूंगी जब मिस हो जाती है तो मैं डिसारी मिस हो जाती है तो आज देख लेते हैं हम लोग Blessings, Blessings, Blessings कौन सी Ancestors की तरफ से आपको Blessings आने वाली हैं इस समय में आपकी तरफ ठीक है तो यहाँ पर मैं Ancestor Dex से तीन कार्ड निकाल लूँगी ठीक है उसके बाद हम लोग सेंड रीडिंग से भी देखने वाले हैं तो मेरे पास जो फिलिप हुए कार्ड मैं वो ले रही हूँ ठीक है और कुछ तो जो मुझे नहीं दिखाई दिये तो मैंने छोड़ दिये हैं तो यहाँ पर मेरे पास आ रही हैं चार कार्ड ठीक है तो अब देख लेते हैं क्या messages है Let's see कि कौन सी Blessings आपकी तरफ आ रही हैं आपके Ancestors की तरफ से यहाँ पर है Guardian Angel You are not alone मुझे एकदम से याद आ गया कल मैं अपने गार्डन में मुझे बहुत छोटे तीन चार फैदर मिले वाइट और ग्रे कलर के तो definitely देखते ही उनको ऐसे पता लगता है कि हाँ Angels आपके अराउंड है आपकेले नहीं हो यहाँ पर तो इस तरह के Sign आपको मिल सकते हैं इन दिनों में Angel Numbers दिखाई दे सकते हैं आपको Feathers मिल सकते हैं आप और जादा Pure और Light होते जा रहे हो तो काफी सारे आपके कार्मिक Depts जो है वो Finish हो रहे हैं यह मुझे लग रहा है और किसी ना किसी तरह से आप Higher Learning की तरफ भी जा रहे हो Higher Vibration की तरफ भी जा रहे हो Ascent हो रहे हो और साथ में यहाँ पर काफी सारे Universe की तरफ से आपको Messages भी Receive हो रहे हैं हर तरह की Knowledge से जुड रहे हो यह आपका दिल करेगा कोई ना कोई Workshop को Join करने का Learn करने का अपनी Healing Journey में आगे बढ़ने का दूसरों को Help करने का Heal करने का तो कुछ इस तरह की वो होगा और साथ में आप बहुत ज़दा Light भी फील करोगे Purity, Peace को अपनाओगे आप उसको Choose करोगे हर Situation में आप ढूंड़ोगे किस तरह से मैं Peacefully इस Situation को Handle करोँ या आपको करने की ज़रत है या आपको आप में बदलाब आएगा ठीक है एकदम से आप Purity के साथ आप Handle करोगे हर एक चीज़ को बिनकुल साफ सुत्रे उसमें ठीक है चाहे वो आपका Communication हो चाहे आपके Actions हो तो हर समय आपको ये रहेगा कि मेरे से कोई गलती न हो जाए मुझे अच्छे कर्मा क्रियेट करने है ठीक है तो इस तरह की आपकी perception रहेगी या perception आपकी change हो जाएगी और इसी तरह से हर इक situation में किस तरह से मैं calm down रहेकर किसी तरह से peacefully हर इक situation को handle करूँ communicate करूँ और आपकी communication में भी निकहार आ रहा है ठीक है तो ये blessings है आपको universe के तरफ से आ रही है ancestors के तरफ से आ रही है यहाँ पर है shape shifter transform from unveil your gifts transform and unveil your gifts तो आपको आने वाले दिनों में आपको पता लगेगा ठीक है कि कौन से gifts आपके पास है इस तरह की information आपके पास videos वगरा पहुंच सकती है gifts आपके open हो रहे हैं काफी सारी wisdom और बड़ी उडान भी बर सकते हो इन दिनों में आप ठीक है और आपकी clear point बहुत ज़दा sharp होने वाली है कि inner knowing हर एक चीज का पहले पता लग जाना हर चीज का घ्यान हो जाना ठीक है तो इस तरह की आपके gifts हो सकते हैं और उसमें add-on भी होने वाले हैं आप अपनी true self authentic self को महसूस कर पाऊगे जब ये gifts open हो रहे होंगे कि actual में आपकी authentic self किया है आपको इस तरह के feathers जो brown color के मैं use करती हूँ अपनी videos उगरा में ऐसे वाले वो भी feathers आपको मिल सकते हैं यहाँ पर वो नजर आ रहे हैं काफी सारी intuitive messages और channeling है यहाँ पर और डरिये मत यहाँ पर आपको जो अगर डर था अपने gifts को share करने का यहाँ पर या spirits के साथ connect होने का तो यहाँ पर वो डर भी आपका खतम हो रहा है दीरे दीरे आप transient हो रहे हो high vibration में जा रहे हो अपने purpose को अपने gifts को पहचान पा रहे हो ठीक है और आपका उन gifts को लेकर या spirits के साथ connect होने या ancestors के साथ connect होने वाला जो डर था past में वो भी जाता रहेगा जिससे आप और अच्छे से इन gifts के साथ connect भी हो पाऊगे इनको receive भी कर पाऊगे जो messages है और share भी कर पाऊगे लोगों के साथ ठीक है तो यह blessings आ रही है आपके पास और यह कहीं न कहीं मुझे shaman वाली भी feeling आ रही है अगर आप shaman हो आप बहुत सारी healing gifts हैं आपके पास किसी के पास तो वो finally उन gifts को accept कर पा रहा है बहुत सारी gifts को उनके साथ जुड़ पा रहा है और अपनी shaman journey पर भी निकल रहा है तो ऐसा मुझे लग रहा है यहाँ पर है shield maiden make plans and focus तो यहाँ पर जहाँ जैसे आप यह spiritual आपकी growth हो रही है यहाँ पर आपको बड़ी सोच समझ के साथ plan बनाने है future के लिए ठीक है और focus करना है अपने path के लिए अपने life purpose को serve करने के लिए किस तरह से आप लोगों को help कर सकें इस के लिए कही नखी आपको journey के लिए अपनी healing हो या दूसरों की healing हो या आपकी ये gifts को वो करना है या आपका life purpose को share करना है उसके लिए अगर कोई अगर आपको कोई fight back करना पड़े stand लेना पड़े वो भी आपको यहाँ पर करना होगा और उसके लिए भी आपको bless किया जा रहा है कि आप में inner strength है कि आप fight back कर पाओगे especially यहाँ पर feminines की मुझे वो लग रही है क्योंकि feminines को रोका जाता है कुछ healing courses करने से workshop जोईन करने के लिए tarot सीखने के लिए सब के लिए नहीं है लेकिन मुझे कुछ feminines के बारे में message मिल रहा है यहाँ पर तो लेकिन वो fight back कर सकती है उनमें inner strength वो महसूस करेंगी और वो अपने लिए stand भी लेंगी कि उनको जो करना है या उनको जो life purpose दिया गया है उनको वो share करना है उसके साथ आगे बढ़ना है definitely कोई अपने लिए stand ले रहा है अपने आपको protect कर रहा है अगर किसी भी तरह की negativity में रहा है या किसी भी तरह की negativity attack कर रही है आपको ठीक है आपको आगे बढ़ने नहीं दे रही है आपको block किया हुआ है stuck करने की कोशिश कर रही है यह लोगों की energy हो सकती है लोगों की thoughts हो सकती है या उनकी negative energy हो सकती है but definitely आप fight back भी करने वाले हो और अपने लिए stand लेकर आगे भी बढ़ने वाले हो यहाँ पर क्योंकि इसमें आपके ancestors आपको help कर रहे हैं जो gifts होते हैं वो भी हम लोगों को ancestors की तरफ से मिलते हैं ठीक है और उसको फिर protect करना आपको आपके life purpose से जोड़ना आपको healer बनाना भी उने की responsibility universe और आपके ancestors की responsibility होती है और उनकी तरफ से पूरी तरह से आपको help और support मिल रही है यहाँ पर bless किया जा रहा है यहाँ पर एक और message अपनी uniqueness को पहचानो ठीक है दूसरों को follow मत करो इवन as a healer दूसरों को follow मत करो ठीक है कि social media पर वो healer क्या कर रहा है अपनी आपकी uniqueness को पहचानना भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और उससे सून कोई new आप वो भी कर सकते हैं यहाँ पर कोई teacher और आप teacher हो सकते हो motivation speaker भी हो सकते है इस sword से कि आपको कुछ clearly अपनी share करने है अपने gifts अपनी wisdom को share करने है लोगों के साथ तो उसके लिए भी आपको आगे बढ़ना होगा उसके लिए भी आपको आगे बढ़ाया जा रहा है आप में हिम्मत आएगी confront करने की लोगों को अगर आप में यह कैसे मैं बात करूँ कैसे मैं अपनी बात को रखूँ camera को कैसे face करूँ यह इस तरह के अगर आपको डर भी रहा है तो आप उस डर को face करने के लिए learnने के लिए fight back करने के लिए confront करने के लिए भी आप ready हो अपने डर को भी आप पिछे छोड़ रहे हो यहाँ पर है mother earth feel loved and comforted तो यहाँ पर यह empress की energy है तो आप में से जो mother यहाँ पर fertile हो सकती है इस समय में ठीक है अगर आप baby conceive करना चाहते है तो definitely यहाँ पर आप mother बन सकती है और यहाँ पर कोई भी ideas भी हो सकते है समय में जैसे मैंने पहले भी बोला creative ideas तो यहाँ पर creative ideas भी हो सकते है जिसके साथ आपको काम करने के लिए बोला जा रहा है और वो grow करेंगे ideas ऐसे ही नहीं आपको दिये जा रहे हैं देख रहे हैं यहाँ पर कितना green है, fruits हैं यहाँ पर इस green में, butterflies भी हैं, तो यह transformation हो रही है जो आप में, यह आपको तयार किया जा रहा है कि नए नए आपको gifts open होंगे आपके, आप इतनी abundant energy में होगे कि आप नए नए creative ideas को जनम दे सकते हो, नए projects को जनम दे सकते हो, कुछ unique उन सब चीजों की जरूरी नहीं कि सिर्फ आपको लोगों को heal करना है, यहाँ पर अर्थ की healing के लिए, आपको messages या ideas receive हो सकते हैं, किसी को animals को किस तरह से rescue करना है, उनको कैसे heal करना है, उनको कैसे nurture करना है, ठीक है न, तो वो हो सकता है, किसी भी तरह से, किसी भी तरह से आप को मिल सकते हैं, जिनके साथ आपको काम करने के लिए बोला जा रहा है, और यही blessings भी रहेंगी आपके आने मले कुछ दिनों में, ठीक है जी, अब चलते हैं, हम लोग सेंड वीडिंग की तरफ, तो देख लेते हैं, अब सेंड रीडिंग से और क्या messages हैं आपके लिए, ancestors की तरफ से आपके लिए क्या message है, तो सबसे पहले ही यहाँ पर red color से, आपका passion वापिस आने वाला है, ठीक है, कई न कई हैं, आपके karmic depths पे हो चुके हैं, आपकी vibration बढ़ रही है, दबारा से आप बड़ा focused हो रहे हो, अपने life purpose के लिए, अपने dreams के लिए, goals के लिए, जो even in goals, और dreams में, आपका life purpose भी हो सकता, कि हाँ, मुझे यह इस तरह का healer बनना है, यह मुझे life purpose ज़र्ब करना है, उसके लिए आप बहुँ ज़दा serious और focused होने वाले हो, ठीक है, और इसमें आपको काफी सारी universe की तरफ से, ancestors की तरफ से काफी messages, और काफी सारी help और support भी, किसी images के रूप में, ideas के रूप में, और लोगों के रूप में आपकी life में पहुँचे, ठीक है न, ताकि आप आगे बढ़ सके, तो अगर आपका काफी देर से आप stuck feel कर रहे हो, काफी देर से आप move नहीं कर पा रहे हो, काफी देर से आपको लगनी रहा, आपको पता नहीं लग सकती है, आपको रास्ता दिखाया जा सकता है, आपको guidance और कहीं न कहीं से messages receive हो सकते हैं, ताकि आप decide कर सको, decision ले सको, कुछ नया सीख सको, कुछ नया start कर सको, ठीक है, तो वो सारा आपके आने वाले कुछ दिनों में ये होने वाला है आपके साथ, जो blessings हैं आपके लिए, ठ तो अगर आपने कल की reading देखी है, तो उसमें भी आपके blockages को remove किया जा रहा है, तो ये message भी आया था महाँ पर, तो definitely आपके और five day वाली उसमें भी आया था, good news, financial blockages move किया जा रहे हैं, और या किसी भी तहां से, ठीक है, negativity को remove किया जा रहा है, finally आपकी life में balance और flow आता आपक आ रही है, तो ये blessings हैं, आपके ancestors की तरफ से, और देख लेते हैं, आपके ancestors की तरफ से, और क्या blessings आपकी तरफ आने वाली है, definitely या पर lotus बन रहा है, तो आपको आपकी तरफ काफी clarity आ सकती है, चीजे clear हो सकती है आपको, जो छूपी हुई थी चीजे, बहुत कुछ reveal हो सकता ह ये पहले मुझे message मिल रहा, spiritual gifts के बारे में, आपके spiritual gifts क्या है, ठीक है, कैसे आप serve करोगे, कैसे heal करोगे, इस तरह की कुछ information या videos आपके सामने आ सकती है, तो ये ancestors की तरफ से आप तक भेजी जा रही हैं, ताकि आपको clear हो अपनी life path के बारे में, अपनी journey के बारे में, ठीक ह है, ठीक है, और देख लेते हैं, और क्या messages है, ancestor की तरफ से क्या blessings है, काफी कुछ expose किया जा रहा है, जैसे कौन लोग, डिसप्टिव लोग कौन है, ये कल की reading में भी निकला था, ठीक है, तो ऐसे लोगों को expose किया जाएगा, ताकि आप आने वाले समय में, उन लोगों से और अपने रास्ते को choose कर सकें, उसको अपने रास्ते को अपनी life को prioritize दे सकें, अपनी self worth को समझ सकें, ठीक है, और अपने आपको cut करके अपनी soul journey पर निकल सकें, अपनी soul family से connect हो सकें, जो एक दूसरे की growth में help करते हैं, तो यहाँ पर आपके karmic cycles end होंगे, आपको disconnect किया जा जाएगा ऐसे लोगों को आपके सामने, ताकि आप सोच समझ के आगे बढ़ सकें, अपने रास्ते को choose कर सकें, सही decision ले सकें, यह blessings आ रही हैं आपके ancestors की तरफ से, आपको नए रास्ते दिखाए जा सकते हैं, इस समय में आपके सामने कोई particular learning या कोई workshop आ सकती है, जिसमें आ आपके ancestors की तरफ से ही होगा कि आपको बोला जाएगा कि यह workshop क्योंकि आपकी healing के लिए भी और दूसरों की healing के लिए भी जो आप करोगे, ठीक है, इन skills को सीखोगे, तो वो ज़रूरी हो सकती है, तो यहाँ पर यह blessing है, abundance के रास्ते खोले जाएंगे, आपके finances improve होंगे इस समय में, वो इसलिए, ताकि आप इसकी tension मत ले सको कि अरे, money नहीं बनती है, तो कैसे करेंगे, क्या करेंगे, ताकि आप इस तरफ ध्यान न दे सकें, आप अपने life purpose पे ध्यान दे सकें, अपने कर्मा पे ध्यान दे सकें, और अगर कुछ सीखने जाएं, तो सीख सकें उस चीज़ को, आपके लिए, ये सोच रहा न पड़ें कि, अरे, मेरे पास enough money नहीं है, किसी workshop को join करने के लिए, कुछ सीखने के लिए, तो ऐसा कुछ आपके मन में विचार ना आए, तो इस समय में आपके financial growth definitely मुझे लग रही है, ठीक है, होने वाली है, और आपको नजर भी आ जाएगी, आपका अपनी intuition को सुनना इस समय में बहुत ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि वहां से आपको बहुत सारे messages, अपनी इस growth के बारे में, इस journey के बारे में, अपने life purpose के बारे में, अपने spiritual gifts के बारे में, आपको messages receive हो सकते हैं, तो यह मैंने पहले भी बोला है, डीली वाले में भी काफी message निकल रहा है, यह listen to your intuition, ठीक है, मेरे cards में भी निकल रहा है, तो आपको ध्यान देने की जुरत है, बहुत सारी help and support, मैंने पहले भी बोला है, उसमें help and support आपको मिल रही है, इस समय में, ठीक है, अगर particular जगां पर ऐसा लगे है, कि आपको help and support चाहिए, तो आप मागिए, बोलिए, ठीक है, ancestors को बोलिए, इश्वर को बोलिए, angels को बोलिए, कि आपको यहाँ पर इस situation में particular मुझे help चाहिए, support चाहिए, ठीक है, तो please मुझे help भेजिए, help करिए, तो definitely आपको help मिल जाएगी, अगर आपके बच्चों की health इस समय या pet की health ठीक नहीं है, तो ancestors की blessing से वो health भी उनकी ठीक हो जाएगी, heal हो जाएगे, ठीक है, तो यहाँ पर यह message है, यह भी blessing है आपके लिए, mental health, emotional health अगर आप पूछ रहे हो, तो यहाँ पर यह message है, definitely, mentally, emotional health उनकी improve होगी, जिनको support चाहिए, यहाँ पर अपनी family members का, या फिर बच्चों का, तो definitely यह support भी आपको मिलेगा, जिन लोगों से अब disconnect होना चाहते थे, course को cut करना चाहते थे, इस समय ancestors आपकी help करेंगे, कि finally आप goodbye बोल पाओ, finally आप course को cut कर पाओ, disconnect कर आओ, मैं सर्फ उनको बोल रही हूँ, जो किसी भी तरह की negative लोगों के साथ connected है, ऐसा नहीं है कि, ठीक है, सबके जाथ, मैं सिर्फ उनको, जो कई वर कोई friend, कोई relative, कोई, ऐसे होते हैं हमारे, ठीक है, वो हिम्मत दी जाएगी, ठीक है ना, और आपको अपनी self worth भी दिखाए जाएगी, ताकि अपनी self worth को अपनी journey को choose कर सकें आप, पहले आप अपनी authentic self से डर रहे थे, ठीक है, उसको अपनाने से डर रहे थे, लोग क्या कहेंगे, कैसे होगा, ठीक है, अब मुझे ही कुछ ना कुछ सुनना पड़ेगा, ये वो, अब आपकी वो फिक्र जो है ना, वो, आपकी वो, perception change हो रही है, सिधी सी बात है, perception change हो रही है, अब आप वह ज़्यादा सोच नहीं रहे हैं, आप ये सोच रहे हैं कैसे जुड़ो, authentic self से, क्या क्या करूं, कौन से spiritual practices करूं, कि मैं अपनी authentic self से, पूरी तरह से अपनी authentic self को embrace कर सकूं, उसके साथ connect हो सकूं, ठीक है, आप resistance में थे, पहले आप डर रहे थे, लेकिन धीरे धीरे अब आप change हो रहे हो, transform हो रहे हो, perception change हो रही है, आपकी सोच बदल रही है, आपका नजरिया बदल रहा है, जो आपको आगे बढ़ने में help कर रहा है, और चाहे आपको अकेला चड़ना पड़े, पर आपको डर नहीं लग रहा, आप face करने के लिए ready हो, चाहे वो पिलकुली totally unknown, unknown chapters हो आपके लिए, unknown जगा हो आपके लिए रहने के लिए, चाहे unknown ये gifts और वो हो, journey हो आपके लिए, लेकिन आप ready हो, ठीक है, आप ready हो ये सब करने के लिए, वो जो card भी था ना, ऐसा girl वाला, ठीक है ना, तो definitely ऐसी energy है, ठीक है, और देख लेते हैं, और क्या blessings है, बहुत सारे creative ideas भी आ सकते हैं, आपको इस समय में, जो आपको कहीं न कहीं, शायद आपको ये message भी receive हो, कि आपको share करने हैं, ये लोगों के साथ, ठीक है, मेरी dailys में भी निकले हैं, messages ये, ठीक है, तो आप ये सोच सकते हो, आपको intuitively messages मिल रहे हैं कहीं, कि आपके पास जो wisdom है, वो share कीजिए, आपके पास जो gifts और talents है, उनको share कीजिए, और अगर आपको अभी भी कोई difficulty आ रही है, again ancestors को बोलिए, मुझे help कीजिए, ठीक है? कुछ रिष्टों को लेकर आपको red flags जिसको already दिखाई दिये गए हैं, दुवारा से भी red flags दिखाई देंगे, क्योंकि ancestors आपकी कहीं help करने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि आप फिर से उन karmic cycles में ना फसे रहो, ठीक है, तो इस चीज का भी आपको ध्यान देना कि कहाँ पे red flags हैं, कौन से आपके इस relationship या इस partnership से related आपके कैसे experiences रहे हैं past में, ठीक है, और ये नहीं सोचना है कि आपको ये अब change हो जाएगी या हो जाएगा, तो इस बात का आपको ध्यान रख कर आगे बढ़ना है, और इसमें आपके ancestors आपको याद करवा रहे हैं, आपके past के experiences, ठीक ह cycles में से निकाला जाएगा, end करवाए जाएगे, अगर कुछ चीज़ें जो हैं, आप खुद नहीं कर पाएगे ना, तो यहाँ पर divine intervention है, यहाँ पर ancestors आपको help करेंगे उन karmic cycles में से, बहा निकाले में, goodbye बोलने में, ताकि आप और time ना waste कर सको अपने लिए, ठीक है, और life purpose क लिए आगे बढ़ सको, यहाँ पर अगर आप, कुछ नहीं करते हो ancestors के लिए, यहाँ पर simple सा, मैंने कल की reading में भी एक video में डाला है, ठीक है, आपको जो है ना, दिया जलाना है आपको, ठीक है, south direction में, ठीक है, दक्षिन दिशा में आपको दिया जलाना है, तो दक्षिन दिशा में छोटे से table या stool ले लिजी, उसके उपर simple सरसों को तेल कशाम के समय दिया जलाईए, और वहाँ पर दिया जलाते हुए, बोलिए, कि आपने ancestors को simple अपने words में, कि मुझे generation healing में, DNA healing में, bloodline healing में, help कीजिए ठीक है, मेरे मुझे, मेरे परिवार को bless कीजिए, बच्चों को bless कीजिए, और मुझे हिम्मत दीजिए, कि मैं दुनिया में कहीं न कहीं, लोगों को heal कर सकूँ, अपने gifts के साथ काम कर सकूँ, अच्छे कर्मा create कर सकूँ, तो generational healing के लिए आप थोड़ा सा बैठ के बोल सकते ह ठीक है, जादो समय नहीं लगेगा, पर अगर आप कुछ भी नहीं करते हो ancestors के लिए तो ये जरूरी है आपका करना, ठीक है, उनको अच्छा लगेगा, उनकी healing होगी, और आप भी blessings को receive करेंगे, करेंगे, आप थोड़ा से फूल भी रख सकते हैं, ठीक है, या एक फूल की पतियां ऐसे रख सकते हैं, ठीक है, यह आपकी शर्दा है, आपकी मर्जी है, कोई ना, कोई मर्जी ना, ऐसे अंधेरा जैसे लग रहा है, तो आपकी अंधेरा को दूर करने आ रहे हैं, तो किसी के लिए आपे ब्लेसिंग्स हैं, जिसके उपर जैसे अंधेरा चाया हुआ है, ठीक है, उसको कुछ पता नहीं लग रहा, किस डारेक्शन में जाना है, क्या करना है, यह लोगों की तरफ से भी भेजे हुई, कोई नर्जी हो सकती है, ठीक है, तो यहाँ पर आपका दिया जलाना आपको helpful होगा, और किसी ने किसी तरह की negative energy को खतम कर पाओगे इस समय में, ठीक है, तो यह blessings है, आपके लिए तो ध्यान दीजिए, जो मैंने दिया जलाने वाली आपको remedy दी है, यहाँ पर ritual कह सकते हैं उसको, ठीक है, तो ritual कीजिए यह आपके लिए helpful होगा, ठ देख लेते हैं, और के messages ही आपके, अपने लिए stand लेने के लिए, फाइड बैक करने के लिए, कोई decision लेने के लिए, आपको डरना नहीं है, अच्छल में इस तरह कि मैंने जैसे divine intervention मोला, इस तरह की conditions जो है, इस तरह की situations create की जारी है, ancestors की तरफ से, आपके लिए, ताकि आपको free किया जाए, ठीक है, किसी तरह की energies या लोगों से आपको freedom दी जाए, लेकिन आपको ही वो initiate करना होगा, इस तरह की situations create कर दी जाएंगी, आपके ancestors की तरफ से, तो कि आपे के फाइदे के लिए, इस situations जो है, create की गई है, या divine intervention भी आप कह सकते हो, okay, soon जो है, बहुत tasty food भी आप enjoy करने वाले हो, तो ancestors की blessings हैंगे, आपके लिए, ठीक है, कोई यहाँ पर job से related, work से related काफी देर से, काफी सारी opportunities की कोई wait कर रहा था, तो वो opportunities आपकी जोली में आने वाली है, ठीक है, तो वो आप देख पाओगे, तो यह blessings आ रही हैं आपके लिए, पता नहीं, यह बहुत specific message है, किसी की पैर में यहाँ पर चोट लेगी हुई है, ठीक है न, तो आपको यह दिया जलाने के लिए, या ancestors को pray करने के लिए बोला जा रहा है, यहाँ पर, I don't know, तो यह बहुत specific message है, किसी की पैर में चोट लगी हुई है, तो यह please आप मुझे comment section में भी बताएं, ठीक है, तो prayer कीजिए आपके ancestors को, definitely आपको healing मिलेगी, ठीक है, ठीक हो जाएगी आपकी जो चोट लगी हुई है, और देख रहेते हैं, और क्या messages हैं आपर, यहाँ पर two sisters हैं, दो sisters हैं, मैं जो नहीं बता किस age की हो सकती हैं, दो बहने हैं, जो अपने parents को शायद जिन्नों ने खोया हैं, और वो बहुत ज़्यादा रोती हैं, ठीक है न, तो यहाँ पर parents उनके बता रहे हैं, या एक parent हो सकते हैं, mother या dad हो सकते हैं, या दोनों हो सकते हैं, I don't know, ठीक है, तो वो parents के लिए बहुत ज़्यादा रोती हैं, तो यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि अपना ध्यान रखिए, एक दूसरे का ध्यान रखिए, एक दूसरे का support कीजिए, ठीक है, वो जहाँ पर भी हैं, ठीक है, वो आपको देख पा रहे हैं, और आपको इतना ज़्यादा दर्द में डूबे रहने की जुरुरत नहीं है, ठीक है, अपने आपको संभालिए, ठीक है, तो जो समय है, उसको कोई नहीं हरा सकता, तो अगर समय था उनका चले जाना, तो वो समय को कोई नहीं रोक पाया है, लेकिन वो ठीक है, जहां पर भी हैं, तो आपको रोणा नहीं है, एक दूसरे को संभालना, एक दूसरे को सपोर्ट करना है, ठीक है, अकेले मुश्कल होती लेकिन, ठीक आपकी दो hvisटर्ण हैं यहांपर, ठीक है, और देख लेते हैं, और क्या मेसज़िज हैं यहांपर, कोई अगर अपनी stability के बारे में concern है यह stability life के किसी भी हिस्से में हो सकती है या सब हिस्सों में हो सकती है relationship, finances, अपने work को लेकर अपने रिष्टों को लेकर घर को लेकर तो यह stability अगर आप वो इसके बारे में concern हो अपने ancestors को बोली आपकी यह blessings आपकी तरफ भेज रहे है कही न कहीं आपको सून जो है stability आती ही नजर आएगी जौब के भी मैंने पहले बात की है ठीक है और work में improve finances में improve हो रहा है यह भी मैंने बात की है सून आप यह change महसूस कर पाऊगे और कोई न कोई अगर आप relationship से related stability को ढूण रहे थे तो वहाँ पे भी आपकी तरफ stability आ रही है ठीक है यहाँ पर spiritual world में कोई mother है ठीक है तो वह आपने बच्चों को देखकर बहुत खुश है शायद उनके बच्चे जो है आगे पढ़ाई में education में जौब से बहुत अच्छा काम कर रहे है ठीक है तो किसी के लिए यहाँ पर message है ठीक है वैसे मुझे उनका बेटा लग रहा है कि बेटा अगर सुने इस वीडियो को तो उसके लिए message हो सकता है पर यह एक से ज़्यादा भी बच्चे हो सकते हैं गर में कि mother अब इस दुनिया में नहीं है तो वो खुश है लेकिन उनके बच्चे जो है आगे progress कर रहे हैं ठीक है शायद वो उनकी इच्छा रही होगी और बच्चे इस चीज़ को भी मानते हैं कि उनकी mother ये चाहती थी कि वो progress करें आगे बढ़ें अच्छे से बढ़ाई करें तो ये वो देख के खुश हो रही है प्लीज मुझे confirmation confirm जरूर करना comment section में जिनके लिए भी ये messages हैं तो मैंने blessings आपको पहले दे दी हैं उसके बाद ये बीज में random messages आ रहे हैं तो मैं receive कर रही है किसी के दादा जी है यहां पर वो कह रहे हैं कि शादी कर लो बेटा तो वो अपने शाद grandson को बोल रहे हैं शाद grandson जो है miss कर रहा है अपने दादा जी को या recently अगर कुछ ऐसा हुआ है ठीक है तो वो message दे रहे हैं कि कोई बात नहीं ठीक है शादी कीजिए भूमधाम से तो ऐसा कुछ message है यहां पर क्योंकि शायद age होगी उनकी शादी की grandson की तो अगर again मुझे प्लीज जरूर बताना comment section में किसके लिए message है और देख लेते हैं कुछ messages यहां पर पित्र पक्ष चल रहा है तो उसमें आपको गंगा जल चड़ाना है I don't know अगर आप पित्रों के लिए खाना देते हो ठीक है और खाना बनाते हो उनके लिए तो उसमें आपको गंगा जल डालना है पानी में या फिर कुछ यहां पर इस तरह का message है ठीक है मुझे पूरी तरह से clear नहीं है message क्योंकि ऐसा message मैं पहली बार सुन रही हूं ठीक है जैसे भी आपको ठीक लगे तो आप पानी में जब जल दें साथ में खाने के तो आप उसमें गंगा जल मिला सकते हैं और गंगा जल अपने पानी में भी आपको मिलाने की जुरुत है ठीक है यहां पर कुछ viewers जो है feel कर पा रहे हैं उनके DNA healing हो रही है बहुत सारी negativity को उन्होंने release किया है और definitely spiritual practices भी कर रहे हैं और लड़ी लोगों के भी help कर रहे हैं definitely कुछ viewers के लिए हैं यहां पर यह message तो please इसी तरह से करते रहे हैं ठीक है यह बहुत helpful है बहुत healing आपने दी है अपने ancestors को भी और अपनी बहुत अच्छे से generational healing की है और आपके ancestors जो हैं इस तीज के लिए आप पर proud feel कर रहे हैं ठीक है यह मेरे उन student के लिए भी मुझे message मिला जिदोंने मेरे साथ यह advanced spiritual protection का भी course किया है ठीक है workshop की है यह उसमें भी काफी सारी मैंने ancestral healing करवाई है तो काफी सारी prayers थी protocols थी उसमें तो उनके लिए भी यह special message है कि उन्होंने बहुत अच्छे से यह किया है ठीक है अब देख लेते हैं आपके लिए guidance देख लेते हैं आज की reading से ठीक है ना guidance के हाथ लिए compassionate की energy से जुड़िये ठीक है यह बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि अगर आप कुछ special practice भी नहीं कर रहे है special practices की आपके meditation करनी है आपको कुछ भी अलग से जाके करना है या healing courses करना है अगर आपके पास इतना time नहीं है लेकिन simple ठीक है अपने आपको nurture कीजिए दूसरों को बेहत compassionate की energy से connect कीजिए प्यार वली शब्द बोलिए ठीक है I love you बोलिए बार बार बच्चों को hug कीजिए ठीक है न प्यार से जुडिए प्यार से handle कीजिए आप धीरे धीरे खुद की भी healing कर लोगे और दूसरों की भी healing कर दोगे तो यहाँ पर यह guidance है आपके लिए तो यह ज़रूरी नहीं होता कि हम लोग कुछ special ही करें यहाँ पर मैंने जो remedy दी है आपको आप ritual दिया है आपको दिया जलाने का वो आप कर सकते हो simply और जब भी आप ध्यान से अपने बच्चों के साथ अपने बड़ों के साथ एक सेवा भाव से होगा एक प्यार भाव से जुड़ें ठीक है तो किसी को भी गुस्से से वो नहीं करना आपको interact नहीं करना है आपको और painful words जो है वो तो बिल्कुल भी नहीं बोलने हैं harsh words जो होते हैं वो तो आपको बिल्कुल भी शब्द दूसरों को हट नहीं करना है अपने शब्दों के साथ ठीक है तो बस इतना ही कर लीजिए नेक्स चलते हैं और क्या गाइड़न्स है डर्ना नहीं है तो अगर आपके एंसेस्टर्स आपको सपनों में दिखाई देते हैं तो कोशिश कीजिए कि आप कौन सा message आपको देने आए हैं ठीक है डीकोड करने की कुशिश कीजिए लेकिन डर्ना नहीं है और उसके लिए कुछ नेगटिव मिनिंग नहीं निकालना है अगर नहीं समझ में आया कि यह क्या सपना था तो छोड़ दीजिए जिस लीवेट वो सकता है वो दुबारा आजाए तो second time, third time शायद आपको समझ में आजाए लेकिन उसका कुछ negative वो मत निकालिए कि अरे मुझे एंसेस्टर्स दिखाई दे रहे हैं पता नहीं क्या होगा कुछ इस तरह से वो मत कीजिए ठीक है वो हमेशा आपका भला चाहते हैं आपको ब्लेस करने आते हैं ठीक है आपको कोई भी एंसेस्टर्स दिखाई नुकसान नहीं करना चाहेंगे next final guidance देख लेते हैं आप पर final guidance क्या है जिनकी भी फोटो आपके घर पर है ठीक है ना जैसे दादा दादी की होती है ना नानी की है किसी की भी है ठीक है जो इस दुनिया में नहीं है कभी न कभी उनके हाथ जोड़कर आप बोलिए कि हील कीजिए ब्लेस कीजिए ठीक है मेरे बच्चों को मेरी फैमली को ठीक है ब्लेस कीजिए आप भी खुश रही है ठीक है तो और उनके नाम का कहीं कुछ ना कुछ डोनेट जरूर करते रही है ठीक है इतना simple सा काम कर लीजिए तो ये थी आप लोगों के लिए guidance और reading थैंक यू थैंक लगेगा read करके तो वो confirm जरूर कर देजिए again daily readings के लिए जो मैं post करूंगी उसके लिए आप मेरे चैनल की membership को join बटन के साथ join कर सकते हो ताकि आपके पास बहुत सारा content हो daily में देखने के लिए दो-दो videos हो देखने के लिए otherwise एक ही video होगी जो channel के लिए होगी ठीक है जी मैं म